हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका। आज हम बनाएंगे वेज मंचूरियन की बहुत ही आसान वाली रेसिपी। थोड़ी सी ग्रेवी के साथ बनाएंगे जिससे ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहता है और जो सबसे इजी तरीका है ना, वो तरीका मैं बताऊंगी। चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैं यहाँ पर गाजर और पत्ता गोभी से बना रही हूँ। आप चाहे तो इसे बिना गाजर का भी बना सकते हैं, उससे भी ये बहुत स्वादिष्ट बनता है। मैंने यहाँ पर गाजर और पत्ता गोभी दोनों को ग्रेट कर लिया है। यहाँ पर आप क्वांटिटी दे सकते, गाजर जो है पत्ता गोभी से कम होना चाहिए। अगर आपको गाजर पसंद नहीं है, मैं फिर से बोल रही हूँ, तो आप बिना गाजर के भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, छोटा वाला बंद गोभी लें और उसको इसके ऊपर ऐसे घिसेंगे ना, बहुत ही आसानी से ये हो जाता है। बहुत ही आसान है ये करना। यहाँ पर मैंने गाजर और पत्ता गोभी दोनों चीज़ों को अच्छे से घिस लिया है। अब इसको हम एक बॉल में डालेंगे। तो कोई भी जो बड़ा बर्तन हो ना, जिसमें आप इसको अच्छे से मिला सकें, उसमें ले लें। तो यहाँ पर मैं यहीं पर मैं थोड़ा शिमला मिर्च डाल रही हूँ और इसके बाद इसमें थोड़ा सा हरी मिर्च भी डाल दें, अगर आप तीखा खाते हैं तो। और यहीं पर थोड़ा सा अदरक घिस के डाल देंगे, थोड़ा सा ब्लैक पेपर डालेंगे और थोड़ा सा यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ये सभी चीज़ें आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और एक चम्मच मैदा डालेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है, सिर्फ दो चम्मच मैदा डाल दें। और मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल दिया है, स्वाद अनुसार नमक डाल दें और इसको तब तक मिलाते रहें जब तक कि ये ठीक से बनने न लगे। जब इसका अच्छे से बॉल बनने लगे वहाँ तक इसको मिलाना है। इसमें पानी नहीं डालना है। बहुत ही आसानी से ये बन जाता है। सब्जी में पहले से पानी रहता है तो जब जिससे ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। मंचूरियन का बॉल आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक बॉल बना लिया है और इसी तरीके से सारे बॉल बना लूँगी। जब आप मंचूरियन का बॉल बनाते हैं तो कोशिश करें मैदा या कॉर्नफ्लोर कम डालने का। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो उसमें पूरा मैदा का ही स्वाद आएगा। तो आप हड़बड़ाएं नहीं, उसको ठीक से मिलाएं। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि बॉल बनना शुरू हो गया है, आसानी से बन जाती है। तो यहाँ पर मैंने इसी तरीके से सारे बॉल को बना लिया है। अब हम मंचूरियन बॉल को फ्राई करेंगे। तो आप यहाँ पर अपने पसंद का कोई भी तेल ले सकते हैं। मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल यूज कर रही हूँ। आँच को हाई पर रखें, तेल को ठीक से गर्म होने दें। इस पूरे प्रोसेस को बनाने में आपको आँच को हाई पर ही रखना है। और यहाँ पे बॉल डालेंगे। जैसे तेल गर्म हो जाता है ना, एक एक करके सारे बॉल डाल दें। जब आप मंचूरियन बॉल को तल रहे हैं तो इसको तुरंत नहीं पलटना है, कम से कम दो मिनट इसको एक साइड से पकने दें, उसके बाद आराम से पलटें। आप यहाँ पर नीचे से देखेंगे, नीचे से पकना शुरू हो गया है। उसके बाद बीच बीच में देखते रहें आप। उसके बाद इसको सारे बॉल को अच्छे से पलट देंगे। इसको बनाने में आपको पाँच से सात मिनट लगेंगे। पाँच से सात मिनट में अच्छे से पक जाता है मंचूरियन का बॉल। सब्जियां अंदर से अच्छे से यहीं पर पकाना है इसको। बाद में इसको सिर्फ ग्रेवी में डाल के मिलाना है। तो सब्जी को ठीक से पकने दें। तो यहाँ पर हमारा एक बैच बन के तैयार है और इसी तरीके से मैंने सारे मंचूरियन बॉल को तल लिया है।
इसको निकाल के साइड में रख देंगे और हम ग्रेवी बनाने की तैयारी करेंगे। ग्रेवी बनाने के लिए मैं उस उस पैन को यूज नहीं कर रही हूँ, मैं दूसरा पैन ले रही हूँ। आप चाहे तो उसी का तेल निकाल दें और उसमें भी बना सकते हैं। दो तीन चम्मच तेल डालें। तेल गर्म होते हैं उसमें हरी मिर्च डालेंगे, घिसा हुआ अदरक डालेंगे, लहसुन डालेंगे। लहसुन और अदरक इसमें बहुत ज़रूरी होता है, इसका बहुत अच्छा स्वाद आता है। तो यहाँ पर फ्लेम को हाई पर रखें और लहसुन और अदरक को अच्छे से पकने दें। जैसे इसका कलर चेंज होता है यहाँ पर एक कटा हुआ प्याज डाल दें। मैं यहाँ पर बड़े वाला प्याज डाला है, अगर छोटा प्याज है तो दो प्याज डालें और यहीं पर एक कटा हुआ शिमला मिर्च डाल देंगे। सभी चीज़ों को छोटे साइज़ में काटें, जैसे ऑमलेट में डालने के लिए काटते हैं ना उस तरीके से काटें। और इसके बाद यहाँ पर दो चम्मच कॉर्नफ्लोर को मैं पानी में घोल के रख दूँगी, इसको हम बाद में ग्रेवी में डालेंगे। तो इसको ऐसे मिला के रख देंगे, तब तक हम मसाले और डालते हैं पैन में। तो यहाँ पर टमाटर और नमक डाल दें। एक बड़ा साइज़ का टमाटर था, नमक यहाँ पर स्वाद अनुसार डाल दें। ठीक से मिला लें और जैसे ही टमाटर पक जाता है ना, इसके बाद इसमें मसाले डालेंगे। मतलब ब्लैक पेपर डाल दें थोड़ा सा, आधा चम्मच ब्लैक पेपर, दो चम्मच चिली सॉस, दो चम्मच ग्रीन चिली सॉस और यहीं पर दो चम्मच सोया सॉस डाल दें। इसके बाद यहाँ पर दो चम्मच विनेगर डाल दें। मंचूरियन बनाने में ये सब सॉस ज़रूरी होता है, तो इसके बिना ये सब डालेंगे ना तो आपका जो मंचूरियन है उसका स्वाद अच्छा आएगा। तो यहाँ पर इसको ऐसे मिला देंगे। इसके बाद हमने जो कॉर्नफ्लावर घोल के रखा था वो डाल देंगे और इसके बाद इसमें दो कप पानी डालेंगे। छोटा वाला कप जो चाय वाला कप होता है उस वाले कप से दो कप पानी डालेंगे। अब इसको दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेंगे। ग्रेवी को बनाने में भी आंच को हाई पर रखें, नहीं तो हमारी सब्जियां ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। जो मंचूरियन होता है ना उसमें सब्जी थोड़ा क्रंची रहता है, तो क्रंची से उसका स्वाद अच्छा आता है। तो सब्जी का क्रंचीनेस बना रहे इसके लिए आपको आंच हाई पर रखना पड़ेगा। अब इसको दो से तीन मिनट अच्छे से उबाल लेंगे और जैसे ही उबाल आ जाता है उसमें हम कोफ्ता बॉल ऐड करेंगे और इसको बस डेढ़ एक से डेढ़ मिनट रख देंगे। उसके बाद गैस बंद कर दें और इसको सर्व करें। आप चाहें तो इसको नूडल्स के साथ खाएं या फ्राइड राइस के साथ खाएं, बहुत ही गजब का स्वाद आता है। और इसको बनाना कितना आसान है आपने देख ही लिया, सारी चीज़ें आपको आपके किचन में ही मिल जाएगा। और ग्रेवी रखने से फ़ायदा ये होता है कि हमारे जो मंचूरियन है वो ज़्यादा जूसी बनता है, ज़्यादा सॉफ्ट रहता है। आप एक बार इसको इस तरीके से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।